सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी कर रहे मेरे प्यारे नौजवान साथियों, नमस्कार। फ्रेंड्स, आज मैं आप सबसे प्री 2025 के सिविल सर्विस एग्जामिनेशन को ध्यान में रखकर कुछ छोटी छोटी घटनाओं के बारे में चर्चा करने जा रहा हूँ। और ये जानते हुए भी मैं इन बातों की चर्चा करने जा रहा हूँ कि हो सकता है कि इनसे सीधे सीधे प्रश्न न पूछे जाएँ। मेरी बात आपको बड़ी विचित्र सी लग रही होगी कि मैं खुद कह रहा हूँ कि हो सकता है कि सीधे सीधे प्रश्न न पूछे जाएँ, यानी कि ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। तो फिर मैं चर्चा करने क्यों जा रहा हूँ? क्यों अनावश्यक रूप से आपके सिर पर बोझ लाद रहा हूँ? पहले मैं इसे स्पष्ट करना चाहूँगा और इसके ज़रिए आप तैयारी करने के एक ढंग का भी अनुमान लगा सकेंगे। देखिए, सिविल सर्विस के बारे में ये अनुमान लगाना बहुत कठिन है, या कह लीजिए कि बता देना बहुत कठिन है कि देखो ये तो पूछा ही जाएगा, और ये भी बताना उतना ही कठिन है कि ये नहीं पूछा जाएगा। लेकिन आज मैं जो बताने जा रहा हूँ उसके बारे में मैंने पहले ही बता दिया है आपको कि हो सकता है ये न पूछा जाए, तो फिर मैं बता क्यों रहा हूँ, इसे समझ लीजिए। जो भी प्रश्न पूछे जाते हैं वो सीधे सीधे नहीं होते हैं और उनकी तैयारी भी आप सीधे सीधे नहीं कर सकते, वो संभव नहीं है। हाँ, कुछ प्रश्नों की तैयारी हो जाएगी, लेकिन जितने प्रश्नों की तैयारी संभव है वे आपको क्वालिफाई नहीं करा पाएँगे। इसका मतलब है कि जिनकी तैयारी सीधे सीधे नहीं हुई है उन्हें भी आपको सॉल्व करना है, तो उन्हें आप सॉल्व करेंगे कैसे? यानी कि उनके सही उत्तर आप कैसे देंगे? उनके सही उत्तर आप उनकी तैयारी करके देंगे जिनके पूछे जाने की संभावना नहीं है। ऐसा कैसे संभव है? बहुत ही आसानी के साथ संभव है, इसलिए कि जब आप ऐसे प्रश्नों को भी दिमाग में रखते हैं जो पूछे तो नहीं जाने हैं लेकिन इंपॉर्टेंट है, तो जब आप एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर रहे होते हैं तब ये जो न पूछे जाने वाले संभावित प्रश्न हैं ये आपकी मदद करते हैं। उन विकल्पों में से गलत विकल्पों को रिजेक्ट करने में आपको एक दृष्टि देते हैं, आपकी सहायता करते हैं कि नहीं ये तो नहीं हो सकता, ये तो नहीं हो सकता, और अगर ये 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 नहीं हो सकते तो डेफिनेटली फिर ये होगा। इसीलिए ध्यान रखिएगा कि केवल उन्हीं पर आपका फोकस नहीं होना चाहिए जिनके पूछे जाने की संभावनाएँ हैं, उन पर भी आपको ध्यान देना है जिन्हें आप ये मानकर चलते हैं कि पूछे जाने की संभावना तो नहीं है लेकिन इंपॉर्टेंट है। तो बस मैं ऐसे ही कुछ घटनाएँ आपके सामने रखने जा रहा हूँ जिनके पूछे जाने की संभावना तो नहीं है लेकिन चूँकि ये इंपॉर्टेंट है तो आपको जानना चाहिए, राइट? दोस्तों, paralympic में भारत ने शानदार प्रदर्शन किया और इसके बाद दो और खेल ऐसे हुए हैं कि भारत ने उस शानदार प्रदर्शन की श्रृंखला को बनाए रखा है। और इसमें जो सबसे महत्वपूर्ण है वो है भारत की शतरंज में बहुत बेहतर सफलता।
वो सफलता कैसी है उसे थोड़े से तथ्यात्मक रूप में आप देख लीजिए। अभी बूडापेस्ट में शतरंज प्रतियोगिता हुई। बूडापेस्ट स्थान का नाम आपके दिमाग में होना चाहिए। प्रतियोगिता कौन सी थी? पैंतालीसवीं शतरंज ओलंपियाड। याद रखिए ये शतरंज ओलंपियाड है, पैंतालीसवीं प्रतियोगिता ये थी। इस प्रतियोगिता में हमारे पुरुष टीम ने भी और महिला टीम ने भी, दोनों ने गोल्ड मेडल हासिल की। ये बहुत बड़ी बात है, दोनों को गोल्ड मेडल मिला, ये बहुत बड़ी बात है, मैं रिपीट कर रहा हूं। ऐसी स्थिति में हो सकता है कि इस पर सीधे-सीधे प्रश्न पूछ भी लिए जाएं, क्योंकि मुझे मालूम है कि चेन्नई में एक बार प्रतियोगिता हुई थी, अभी हाल में ही हुई थी, दो तीन साल पहले की बात है, तो उस पर सीधे-सीधे प्रश्न प्री एग्जामिनेशन में पूछा गया था। क्योंकि हमारी इसमें बहुत शानदार सफलता रही है तो हो सकता है कि पूछ लिया जाए। दोस्तों, अब मैं आपको खिलाड़ियों के नाम बताने जा रहा हूं जिनकी चर्चा अखबारों में ज्यादा हुई है और इस सफलता का श्रेय दिया जा रहा है। जो पुरुष हमारे जो खिलाड़ी रहे हैं, तीन नाम मैं आपको बता रहा हूं, बस ध्यान से सुन लीजिए। उसमें एक हैं हमारे ग्रैंड मास्टर डी गुकेश, मैं रिपीट कर रहा हूं, डी गुकेश। दूसरे खिलाड़ी हैं अर्जुन एरिगेसी, अर्जुन एरिगेसी, और तीसरे खिलाड़ी हैं आर प्रज्ञानंद, आर प्रज्ञानंद। याद रखिए प्रज्ञानंद नहीं है, आर प्रज्ञानंद। ये हमारे पुरुष खिलाड़ी रहे हैं शतरंज के। और महिला वर्ग की जो तीन खिलाड़ियां हैं जिनके अखबारों में काफी चर्चा हो रही है और सफलता का श्रेय भी जिन्हें दिया जा रहा है, वे हैं डी हरिका, डी हरिका, दिव्या देशमुख, दिव्या देशमुख और वंतिका अग्रवाल, वंतिका अग्रवाल। आपको थोड़ा अटपटा लग रहा होगा ना कि मैं नाम दोहरा क्यों रहा हूं। दोस्तों, मैं नाम इसलिए दोहरा रहा हूं कि जब हम किसी भी तथ्य को दोहरा लेते हैं तो वह हमारे दिमाग में अपेक्षाकृत ज्यादा गाढ़े रंग में रेखांकित हो जाती है, फिर आसानी से वो धूमिल नहीं पड़ते। तो इसे आपको रटने की जरूरत नहीं है, बस मैंने दोहरा दिया है। अगर आपने ध्यान से सुन लिया होगा तो परीक्षा की दृष्टि से मान करके चलिए कि इस टॉपिक पर आपने तैयारी कर ली। दोस्तों, इसके बाद जो दूसरी सफलता हमें मिली है वो hockey में मिली है और हमारी टीम एशिया की पांचवीं बार चैंपियन बन गई है। एशियाई hockey चैंपियन पांचवीं बार। और आपको मालूम है कि पेरिस ओलंपिक में हमने hockey का कांस्य पदक प्राप्त किया था। फाइनल मैच में चाइना को हराया गया एक शून्य से, राइट। एक बहुत बड़ी बात है।
जो मुझे लगता है कि असंभव सी बात को संभव करके हमारी टीम ने दिखाया है कि जितने भी मैच भारत ने खेले उसमें किसी भी मैच में वह हारी नहीं, यानी कि वह बिल्कुल अजेय रही, अपराजेय रही, जिसे कोई भी टीम पराजित नहीं कर सकी। और जो हमारे टीम के जो कैप्टन हैं, जिनका नाम है हरमनप्रीत सिंह, इनका भी नाम आपको मालूम होना चाहिए, उन्हें प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट चुना गया। पांचवी बार भारत एशिया का चैंपियन बना है। ये जो दूसरे तथ्य मैं आपको बता रहा हूं, इन्हें छांट छांट कर बता रहा हूं, क्योंकि यही आपकी मदद करेंगे सही उत्तर तक पहुंचने में। और यहां तक कि यदि सीधे सीधे इन पर भी प्रश्न पूछ लिए गए तो उसमें भी आपकी ये मदद करेंगे, क्योंकि स्ट्रेट क्वेश्चन तो आएगा नहीं कि इस बार का hockey चैंपियन कौन बना है, नॉट एट ऑल। दूसरे एग्जामिनेशन में आ सकते हैं, लेकिन सिविल सर्विस एग्जामिनेशन में नहीं। फ्रेंड्स, जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट खबर है वो है srilanka में हुए राष्ट्रपति चुनाव को लेकर। अखबारों में आपने पढ़ा है कि srilanka में राष्ट्रपति के चुनाव हुए थे और उस चुनाव में पहली बार मार्क्सवादी विचारधारा के जो कैंडिडेट थे, जिनका नाम है अनुरा कुमारा दिशा नायके, अनुरा कुमारा दिशा नायके, दिशा ये स सड़क का है, दिशा नायके राष्ट्रपति बने हैं। और ये जो राष्ट्रपति बने हैं ये दूसरे राउंड की मतगणना में बने हैं, दूसरे दौर की मतगणना में बने हैं और ऐसा srilanka के इतिहास में पहली बार हुआ है। इस तथ्य का उल्लेख मैं केवल इसलिए कर रहा हूं क्योंकि हमारे यहां भी राष्ट्रपति के चुनाव की जो मतगणना होती है उसमें इसी तरह के प्रोविजन की व्यवस्था है कि यदि पहले राउंड में किसी को 50% से अधिक मत प्राप्त नहीं होते हैं तो फिर दूसरे राउंड की गणना होगी। इसीलिए इसकी चर्चा मैंने यहां की है। इससे पहले कौन वहां के राष्ट्रपति थे? इससे पहले राष्ट्रपति थे रानिल विक्रम सिंघे। अब हमारे लिए देखिए जो इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि srilanka हमारा पड़ोसी देश है, बहुत ही महत्वपूर्ण पड़ोसी देश है और यूं कह लीजिए कि हमारे लिए थोड़ा सा इस मायने में भी महत्वपूर्ण है क्योंकि जो चाइना है वो लगातार घुसपैठ करने की जबरदस्त रूप से कोशिश कर रहा है। चाइना मार्क्सवादी देश है और अभी जो राष्ट्रपति बने हैं, मैंने शुरू में क्या कहा, मार्क्सवादी विचारधारा के। तो एक चुनौती हमारे सामने है कि अब जो दिसानायके हैं वो भारत के पक्ष में कितने निर्णय लेंगे, चाइना के पक्ष में कितने निर्णय लेंगे। कुछ समय के बाद srilanka में बाकायदे प्रधानमंत्री के चुनाव होने हैं, देखते हैं उसके बाद क्या होता है। लेकिन कुल मिलाकर यह है कि srilanka के चुनाव एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट चुनाव होंगे। दोस्तों, अखबारों में कुछ दिनों पहले आपने पढ़ा होगा कि हमने एक स्थान का नाम बदलकर श्री विजयपुरम कर दिया है। वह स्थान कौन सा है? वह स्थान है port blair. Port blair यानी कि अंडमान निकोबार की राजधानी।
श्री विजयपुरम। इसके बारे में थोड़ी सी मैं बातें आपको पृष्ठभूमि में बताना चाहूँगा, क्योंकि कभी-कभी ये बातें इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। सुभाष चंद्र बोस जी ने पहली बार यहाँ तिरंगा फहराया, नेशनल फ्लैग, याद रखिए तिरंगा फहराया था, तीन रंगों वाला तिरंगा फहराया था, और उसकी डेट थी 30 दिसंबर 1943, 1943। आजादी के लगभग लगभग साढ़े तीन साल पहले उन्होंने भारतीय धरती पर तिरंगा फहरा दिया था। इस स्थान का नाम था port blair. तो port blair, ये ब्लेयर कौन था? पोर्ट का तो मतलब बंदरगाह हो गया, बंदरगाह ही है वो। तो ब्लेयर कौन थे? Blair basically East India Company के एक नेवी ऑफिसर थे, उनके नाम पर इसका स्थान का नाम रखा गया था port blair. और जो कैप्टन थे, नेवी कैप्टन, उनका नाम था Archibald Blair, Archibald Blair, right. इसका प्राचीनतम नाम क्या था? कहा जाता है कि रामायण काल में इस स्थान का नाम था हंडुमान, हनुमान, हंडुमान, हनुमान से जुड़ा हुआ है हंडुमान। इसके बाद जो इसका नाम पड़ा वो हुआ Angademan, A N G A D E M A N. ये जो हंडुमान है ये एंगाडेमन हो गया, और इसका नाम एंगाडेमन था किसी समय में। इसकी चर्चा हमें प्लोटेमी के जरिए मिलती है। प्लोटेमी आपने पढ़ा होगा ज्योग्राफी में, ये बेसिकली भूगर्भवेत्ता रहे हैं, ये इजिप्ट के रहने वाले थे, बहुत ही प्रसिद्ध विद्वान रहे हैं, मैथमेटिशियन भी रहे हैं। दूसरी शताब्दी में ये थे। दोस्तों, इनका जो कार्यकाल रहा है वो दूसरी शताब्दी का था। तो ये कुछ जानकारियां दोस्तों मैंने छोटी-छोटी खबरों के बारे में दी हैं, और मैं एक बार फिर से बताना चाहूंगा कि ये खबरें छोटी जरूर हैं लेकिन अर्थहीन कतई नहीं। तो दोस्तों, इसके बारे में बस इतना ही। इसी के साथ ही आज के इस डेली ऑडियो लेक्चर को समाप्त करता हूं। नमस्कार।